Hello guys, now let's set up our Shopify store. इसमें हम दोनों चीज़ के लिए सेटअप करेंगे। जैसे अगर आपको ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना है, खुद के प्रोडक्ट्स डालने हैं, then also you can use Shopify. And drop shipping अगर आपको करना है, then Dropshipping के लिए भी यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा। Aliexpress के साथ भी आप इसे इंटीग्रेट कर सकते हो। इसका जो पेड प्लेटफॉर्म है वो ट्वेंटी नाइन डॉलर पर मंथ से स्टार्ट होता है। आ, वैसे हम 14 डेज़ का फ्री ट्रायल पहले ले सकते हैं, उसके बाद आप ये पेमेंट टर्म्स सिलेक्ट करके then you can choose any method, monthly yearly आप कर सकते हो। आपको साइन अप करने के लिए just click on get started free, 14 days का ट्रायल है। यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालना है, पासवर्ड सेट करना है एंड स्टोर का एक आईडी डालना है जो यूनिक होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर आ, कुछ आईडी डाल देता हूँ, जैसे मिस गैजेट मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। तो यहाँ पर आ, आपका स्टोर सेटअप हो जाएगा। इमीडिएटली यहाँ पर आपको स्टोर सेटअप का नोटिफिकेशन आ जाएगा। बहुत ही सिंपल सेटअप है इसका। इसके बाद आपको और कुछ डिटेल्स यहाँ पर भरनी है, जैसे आप इस वेबसाइट को खुद के प्रोडक्ट्स बेचने के लिए यूज़ करना चाहते हो या फर्स्ट टाइम यूज़र हो या जो भी चीज़ें हैं, आप यहाँ पर जो ऑप्शन है उसमें जो आपके लिए सूट करता है वो सिलेक्ट करके आप इसे फिलअप कर सकते हो। इसके बाद आपका जो ऑफिस एड्रेस डिटेल्स है, तो यहाँ पर जो आपको पेमेंट मिलने वाला है उसका एड्रेस, ये एड्रेस, ये डिटेल्स जो है, जो बैंक अकाउंट के साथ जो आपके एड्रेस डिटेल्स है या कम्युनिकेशन के डिटेल्स है, वही आप यहाँ पर डालिए। तो जो पेमेंट सेटअप है आप बाद में कर सकते हो। ये आपका डैशबोर्ड है, ये एडमिन पैनल है। ये ऊपर जो आ रहा है आपका स्टोर का ये सब डोमेन है। So miss gadgets dot my Shopify dot com और ये एडमिन पैनल है, इसलिए एडमिन का ये पेज है। तो आपका जो सब डोमेन है इसे बाद में आप डोमेन ख़रीद के यहीं से आप ख़रीद सकते हो एंड उसके साथ आपका स्टोर का नाम भी आ जाएगा। आगे मैं आपको एक चीज़ भी दिखाऊंगा कि लोग यहाँ पर सेटअप करते हैं शॉप एंड किस तरह फ्रॉडुलेंट वेबसाइट भी बनाते हैं। तो सस्ते वाले डोमेन ख़रीद के वो लोग ये फ्रॉड बिजनेस भी करते हैं। मैं आपको विद एग्जांपल ये चीज़ दिखाऊंगा। यहाँ पर आपको अगर वेबसाइट की थीम्स चूज़ करनी है लाइक वर्डप्रेस, आप यहाँ पर शॉपिफाई भी आपको थीम्स देता है। वो जो फ्री वाले थीम्स है वो हम यूज़ करेंगे। जो मिनिमल वाला है यहाँ पर आपको दिखेगा फ्री है, इसमें कलर ऑप्शंस मिलेंगे आपको।
तो इसे आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो आपका जो स्टोर दिखेगा, फ्रंट एंड जो दिखेगा क्लाइंट जो यूज़र के लिए, वो इस थीम में आपको बना हुआ मिलेगा, लेआउट आपको रेडी मिलेगा, चीज़ें आपको भरनी है इसमें। तो आप पेजेस बना सकते हो, आप प्रोडक्ट्स यहाँ पर ऐड कर सकते हो, हर चीज़ आप कर सकते हो लाइक वर्डप्रेस। कुछ प्लगइन्स वगैरह यहाँ पर कम है, तो यहाँ पर जो ऐप्स वाला आपको टैब दिख रहा है उसमें आपको ऐप्स मिलेंगे लाइक प्लगइन्स, कुछ चीज़ें आप यहाँ पर थ्रू ऐप्स कर सकते हो। यहाँ पर आपको दिख रहा है ऐड पेजेस, तो आप यहाँ पर पेज बना के डाल सकते हो। तो यहाँ पर आप पेजेस में जो भी कंटेंट लिखना है लिख सकते हो, इसका एसईओ भी होगा एंड आप प्रॉपरली इसको एज अ वेब पेज बना सकते हो। तो home page, contact us page आप यहाँ बना सकते हो। डोमेन खरीदना है यहाँ पर आप डायरेक्टली यहाँ से बाय डोमेन कर सकते हो। प्रेफरेंसेस में बाद में आप कुछ चेंजेस करना चाहते हो कर सकते हो। अब प्रोडक्ट्स आपको ऐड करना है, अगर आप फाइंड प्रोडक्ट्स पे क्लिक करते हो तो आपको ये ब्लॉग पे लेके जाएगा यहाँ पर, या आपको कुछ एप्लीकेशन सजेस्ट करेगा, जैसे आ, ये बारह ड्रॉप शिपिंग ऐप्स आपको सजेस्ट कर रहा है। ज़्यादातर शॉपिफाई ड्रॉप शिपिंग के लिए यूज़ होता है और यहीं से हम Aliexpress को भी लिंक करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको मैनुअल प्रोडक्ट कैसे ऐड करना है वो बताता हूँ। तो जो भी काफ़ी सारे लोग शॉपिफाई के वेबसाइट का यूज़ करते हैं, फ्रॉड्स करते हैं, कुछ लोग जेन्युइनली भी इससे ई कॉमर्स बिजनेस करते हैं, शॉपिंग वेबसाइट बनाते हैं, लेकिन ड्रॉप शिपिंग छोड़ के अगर किसी ने यहाँ पर ब्रांड बनाया तो आई आई विल रिकमेंड कि वहाँ से आप चीज़ें मत खरीदिए। उसका मैं आपको एक प्रूफ भी दिखाऊंगा, मैं आपको जो प्रोडक्ट डिलीवर हुआ है उनका क्या स्ट्रैटेजी होता है सब बताऊंगा। यहाँ पर मैनुअली प्रोडक्ट ऐड करने के लिए मैं डालता हूँ पैक ऑफ थ्री शर्ट्स, उसका कुछ डिटेल्स डाल देता हूँ। गूगल से किसी भी शर्ट के फ़ोटोज़ मैं तीन ले लेता हूँ। सो प्रोडक्ट फ़ोटोज़ अपलोड करने के बाद यहाँ प्राइस डिटेल्स एंड बाकी सारी चीज़ें आप डाल सकते हो। टैक्स अगर इंक्लूडेड नहीं है तो उसे अनचेक कर सकते हो। हर चीज़ें आप यहाँ पर फिलअप कर लीजिए एंड आपका ये मैनुअल प्रोडक्ट आपने ऐड कर दिया ऑन शॉपिफाई वेबसाइट। ये आपका इस तरह से आप जो भी प्रोडक्ट्स हैं आपके खुद के वो डाल सकते हो, बहुत ही इजीली आप यहाँ पर डाल सकते हो। डिटेल्स भरने के बाद आप इसका प्रीव्यू भी देख सकते हो। बाजू में एक प्रीव्यू टैब में आपको ये कैसे दिखेगा फॉर यूज़र्स ये भी आ रहा है। तो प्रोडक्ट का फ़ोटो, उसके बाद add to cart, buy now ये ऑप्शन है, डिस्क्रिप्शन आ रहा है। नीचे आपको दिखेगा कि शॉपिफाई का यहाँ पर वाटर मार्क भी आ रहा है। तो आ, ये हो गया मैनुअल प्रोडक्ट। अभी हमें ऐड करना है products from drop shipping. So drop shipping website जैसे Aliexpress है, Oberlo के प्रोडक्ट्स हैं, ये प्रोडक्ट्स अगर आपको आपके वेबसाइट पे लिंक करवाने हैं तो आपको ऐप्स यूज़ करने पड़ेंगे। सो क्लिक ऑन ऐप्स, यहाँ पर आपको जो शॉपिफाई ऐप स्टोर है उस पर जाने के बाद आपको बहुत सारे ड्रॉप शिपिंग के एप्लीकेशंस मिलेंगे। उसमें से मैं आपको सजेस्ट करूँगा Oberlo एक एप्लीकेशन है जो बहुत लोग यूज़ करते हैं। यहाँ पर आपको Aliexpress के साथ लिंक करने वाले बहुत एप्लीकेशन मिल जाएंगे, या फिर अगर आप Oberlo यूज़ करते हो, इसमें Aliexpress का भी इंटीग्रेशन है और भी ड्रॉप शिपिंग साइट्स का यहाँ पर लिंक हो सकता है। तो Oberlo Shopify का खुद का एप्लीकेशन है, तो ऑब्वियसली वो रिकमेंडेड रहेगा। तो इस पर आपको क्लिक करना है एंड आपको इंस्टॉल करना है, इस एप्लीकेशन को यहाँ पर इंस्टॉल करना पड़ेगा। सो ऐड ऐप आप जैसे ही क्लिक करते हो आपके शॉपिफाई वेबसाइट पे ये एप्लीकेशन अभी लिंक हो गया। नाउ आपको ये जो इसका सेटअप है इसमें नेक्स्ट करना है, कुछ डिटेल्स आपको जस्ट चेक बॉक्सेस भरने होते हैं। साइन अप एक्चुअली शॉपिफाई से आपने डायरेक्टली Oberlo साइन अप कर लिया है, अलग से साइन अप करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसका जो ट्यूटोरियल है, वीडियोस नीचे आपको सारे वीडियोस भी देगा, आपको प्रॉपरली गाइड होगा। इसके बाद आप ये जो प्रोडक्ट्स हैं ये सारे प्रोडक्ट्स Aliexpress से ही आप लिंक कर रहे हो। डायरेक्टली Aliexpress से कैसे लिंक करना है उसका भी मैं आपको एक ऑप्शन देता हूँ। अगर आपको कोई प्रोडक्ट अच्छा लगा Aliexpress पे और उसे आपको लिंक करना है, वो भी मैं आपको ऑप्शन बताऊंगा। फ़िलहाल यहाँ पर आप इसे क्लिक करके इंपोर्ट कर सकते हो। जैसे ही आप इंपोर्ट करोगे ऑन शॉपिफाई, वहाँ पर प्रोडक्ट लिस्ट में ये product with all description details सब आ जाएगा। आप बाय नाउ करने के बाद ये Aliexpress पे ऑर्डर डालेगा, Aliexpress को डिलीवर करेगा। ये सारी चीज़ ड्रॉप शिपिंग में जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया है वो हर चीज़ ऑटोमेटिकली यहाँ से हो जाएगी। तो विद इन फ्यू क्लिक्स हमने ये सेटअप कर लिया। अब ये जो प्रोडक्ट है ये ऐड भी हो गया। अगर आप इसका प्रीव्यू देखोगे तो प्रॉपर जैसे शॉपिंग वेबसाइट पे दिखता है वैसे ही प्रीव्यू आपको यहाँ पर दिखेगा। तो ये ऐड हो गया। इतना सिंपल है सेटअप करना। तो शॉपिफाई से आप बहुत ही सिंपल तरीके से इसे सेटअप कर सकते हो। ये हो गया सेटअप। सेटअप होने के बाद अगर कोई इसे ख़रीदता है तो आगे की चीज़ें होगी। यहाँ पर एक और ऑप्शन है Oberlo का, एक आपको क्रोम का एक्सटेंशन मिलेगा। इस क्रोम ब्राउज़र पे आपको Oberlo का एक्सटेंशन मिलेगा। तो उससे क्या होगा, अगर आप Aliexpress पे डायरेक्टली जाते हो और कोई प्रोडक्ट आप सिलेक्ट करते हो तो आप उस प्रोडक्ट को डायरेक्टली Oberlo पे ऐड कर सकते हो। वहाँ पर एक Oberlo का सिंबल आएगा Aliexpress पे, आप उस पर जैसे ही क्लिक करते हो इंपोर्ट हो जाएगा Oberlo एंड Oberlo से आप डायरेक्टली इंपोर्ट करोगे ऑन your Shopify website. बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर हम ऑलरेडी साइन अप कर चुके हैं शॉपिफाई पे, तो आपको बस साइन अप करना है एंड ये जो Aliexpress के प्रोडक्ट्स हैं आप डायरेक्टली Oberlo में ऐड कर सकते हो। सो, आपका अगर शॉपिफाई लॉग लॉगिन है तो just click on login, Oberlo पे आ जाएगा। Then आप डायरेक्टली Aliexpress पे जा सकते हो एंड प्रोडक्ट्स के सामने वो बैज आ जाएगा। You can click on that badge, ये इंपोर्ट हो जाएगा product on your Shopify website. तो इसे करने के लिए आपको Aliexpress पे जाना पड़ेगा सबसे पहले। यहाँ पर आप प्रोडक्ट्स के सामने देखोगे Oberlo का बैज आएगा। रिफ्रेश करते हैं इसे, तो ये देखिए आप यहाँ पर ये ब्लू कलर का बैज आ रहा है। जस्ट क्लिक ऑन इट। तो दूसरा प्रोडक्ट लेता हूँ, ये स्टेशनरी प्रोडक्ट्स को मैं ऐड करता हूँ। सो जैसे ही क्लिक किया, अब आप देख सकते हो ये प्रोडक्ट Oberlo में इंपोर्ट हो गया। यहाँ पर नोटिफिकेशन भी आ रहा है। सो इंपोर्ट होने के बाद you can add this product in your Shopify product list. तो ये प्रोडक्ट लिस्ट में अभी ऐड हो गया। तो इस तरह से आप प्रोडक्ट्स Shopify website पे डायरेक्टली ऐड कर सकते हो फ्रॉम Aliexpress और एनी Dropshipping वेबसाइट आप डायरेक्टली इसे ऐड कर सकते हो। एंड इसके बाद आपका जैसे ही वेबसाइट क्रिएट होता है then you can promote and do many things. तो ये है हमारा शॉपिफाई का सेटअप। शॉपिफाई पे सेटअप करके आपको Aliexpress के साथ इंटीग्रेट करना है, तो ये सारे मेथड्स हैं। इसके बाद आप पूरी वेबसाइट बना सकते हो ऑन शॉपिफाई एंड इसे प्रमोट कर सकते हो। जो इसका प्राइसिंग है ट्वेंटी नाइन डॉलर्स पर मंथ का या फिर जो भी ईयरली पैकेजेस है, आपका अर्निंग एटलीस्ट ट्वेंटी नाइन डॉलर से ज़्यादा होना चाहिए, then you can pay this twenty nine dollar per month fees. Earning यानी मैं आपको प्रॉफिट बोल रहा हूँ, प्रॉफिट आपका एटलीस्ट पचास से सौ डॉलर हुआ तो आप ट्वेंटी नाइन डॉलर पे कर सकते हो। तो even a small shop I'll suggest to uh, use this 14 days trial first, and trial uh, में आपको थोड़ा सा एस्टिमेट हो जाएगा कि मंथली या आप ईयरली कितना अर्निंग कर रहे हो, एंड then अगर आपका अच्छा चल रहा है store then you can purchase this paid plans.